स्लरी का दिखें, एक तो सिंपल इस्तमाल है, वो थोड़ा इनेफिशिंट इस्तमाल है, कि उसको डारिक्ट में टाल दें. तो वो भी आप कर सकते हैं, परन्तो अगर slurry में से different products को निकाल लें, extract कर लें, liquid को अलग कर लें, solid को अलग कर लें, उसके अलावा उसका fortification कर लें, यानि कि कुछ salts उसमें add कर दें, phosphates add कर दें, या कुछ ऐसे bacteria उसमें add कर दें, उसका fortification हो जाता है, और उनको different products के रूप में agricultural activities में या horticultural activities में उनका इस्तुमाल किया जा सकता है, मेरे हिसाब से typically इने, अगर कोई बड़ा, ऐसे CVG का plant है, बीस से लेके 25 बायो प्रोड़क्स अराम से बन सकते हैं उसमेसे.